नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar में जारी सियासी घमासान के बारे में। Bihar में एक बार फिर से पोस्टर वार शुरू हो गया है। पोस्टर वार की शुरुआत Bihar में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले यानी कि दिसंबर 2019 में शुरू हो गया था। उसमें JDU और राजद एक दूसरे पर आरोप लगाने के लिए पोस्टर से हमलावर करते रहे हैं। ऐसे में जब Bihar में विधानसभा चुनाव समाप्त हो गया है तो एक बार फिर से Bihar में पोस्टर वार शुरू हो गया। पोस्टर वार शुरू हो भी तो क्यों नहीं, क्योंकि Bihar में राजनीति ऐसी स्थिति में आकर खड़ी हो गई है कि विपक्ष इस पर कुछ भी ना बोले तो कैसे रह सकता है। खैर, आइए हम आपको विस्तार से समझाते हैं कि आखिर क्या है इस पोस्टर में। राजद प्रदेश कार्यालय के बाहर लगाए गए पोस्टर में कुर्सी पर बैठे नीतीश कुमार को हेल्प मी कहते दर्शाया गया है। तस्वीर में उनके साथ BJP के कई बड़े नेता नजर आ रहे हैं। इस पोस्टर में BJP के अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आरी से नीतीश कुमार की कुर्सी काटते दिखाई दे रहे हैं। एक BJP नेता कह रहे हैं कि ऐसा काटिए कि ये कुर्सी पर बैठने लायक नहीं रहे। इस पोस्टर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को BJP नेताओं को शाबाशी देते हुए दिखाया गया है। पोस्टर युवा RJD प्रदेश महासचिव ऋषि यादव के सौजन्य से लगाया गया बताया जा रहा है। अब समझते हैं कि Bihar की राजनीति में इतनी तानातनी की स्थिति क्यों उत्पन्न हो गई। आपको बता दें कि हाल ही में यानी कि 25 दिसंबर को BJP ने Arunachal Pradesh में JDU के 7 में से 6 विधायकों को अपने पाले में तोड़ लिया था, जिस पर JDU की तीखी प्रतिक्रिया थी। Arunachal Pradesh की इस घटना के बाद से Bihar में सियासत तेज हो गई है। BJP और JDU के बीच में तनातनी की स्थिति उत्पन्न हो गई। दोनों ही तरफ से नेता एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाने लगे। हालांकि BJP की तरफ से डैमेज कंट्रोल करने की बात कही जा रही है, लेकिन कुछ कंट्रोल होता दिख नहीं रहा है। इन दोनों पार्टियों के बीच में राजद की भी एंट्री हो गई। राजद ने नीतीश कुमार को लाचार नेता बताते हुए कहा कि वे अब प्रतिकार की भी शक्ति खो चुके हैं। नीतीश कुमार की नाराजगी के साथ ही राजद ने नीतीश कुमार को अपने पाले में करने के लिए ऑफर भी दिया। राजद नेता Shyam Rajak ने JDU के 17 विधायकों को टूटने का दावा किया था, जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद मीडिया में आकर कहा कि JDU में ऐसी कोई बात नहीं है, जो लोग बोल रहे हैं वह अफवाह है। लेकिन अब JDU में टूट होता नहीं देख राजद नीतीश कुमार पर पोस्टर के माध्यम से हमले पर उतरती दिख रही है। राजद की तरफ से लगातार किए जा रहे पोस्टर वार को लेकर अब राजनीति भी शुरू हो गई है। राजद नेता शक्ति यादव कहते हैं कि जैसी स्थिति है वैसी तो दिखाई ही जाएगी। अगर सामाजिक कार्यकर्ता इसे लेकर पोस्टर लगा रहे हैं तो इसमें क्या बुरा है। BJP की ओर से प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि RJD के पास अब पोस्टर लगाने जैसे काम ही बच गए हैं। वे लाख बोले उन हमारा रिश्ता मजबूत रहेगा। JDU नेता और प्रवक्ता राजीव रंजन ने कहा कि RJD ने पहले पीएम पद का ऑफर दिया था, फिर पार्टी में टूट का दावा किया और अब कार्टून बना रहे हैं। Bihar में जारी सियासी घमासान के बीच सभी की निगाहें नीतीश कुमार के ऊपर है। अब तो आने वाला समय ही बताएगा कि Bihar की सियासत किस करवट बैठती है। Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसी ही राजनीतिक घटनाओं के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।